मिलते हैं आज भी हजारों बरस पुराने कलों के आसार जर्खेजी में जिस धर्ती का होता है अवल शुमार जो आज भी है डाले हुए तारीख की हर रग में जान वो है द्रियाए सिंध के किनार आबाद पंजाब का एक तारीखी जिला रहीम यारखान सन 1881 में ये नौशहरा से रहीम यारखान में ढला और सन 1943 में इसे जिले का दरजा मिला आज रहीम यारखान है चार तहसीलों से आबाद जिन में रहीम यारखान लियाकत पुर, खान पुर और चौथी है सादिक आबाद यूँ तो यहां की जरखेजी और हरेाली है इसकी पहचान मगर इसके एक चौथाई हिस्से पर फैला वसी सहरा जिसे कहा जाता है चोलिस्तान चोलिस्तान और यहां की जिन्दगी अपने आप में एक कशिश है रखती जिसके खुस्न की तारीफ खाजा घुलाम फरीद की काफियों में है मिलती इस रेगिस्तान में कभी सिकंद्रे आजम ने था अपनी आमद का जंडा गाड़ा जिसका सुबूत है यहां आज भी मौजूद ये पत्तन मिनारा रोही की इस खुश्क जमीन से है तारीफ का बरसों पुराना नाता जिसे चारों दर्फ से है अजीम उश्शान कलो ने खेरा सतर्वी सदी में राजा रावल का बनवाया कला भीमवर कई सदियों तक दुश्मन को अपनी बुनियादों तले रौंदने वाला कला आज कहलाता है कला इसलाम गड़ जहां से आज भी एक अजीम माजी की दास्तान का किस्सा है मिला वो है यहां हाजी खान का सत्रा सो पेच्छत्तर में बनवाया खैर कड़ कला रहीम यार खान की भोंग मस्जिद रखती है पूरी दुनिया में अपना एक अलग मकाम बे मिसाल फन्ने तामीर की बदालत है गीनिस बुक आफ दी वर्ल्ड में इसका नाम जरई अतबार से यह सरजमीन नायाब है मानी जाती क्योंकि ये गंदुम, गंणा, सरसों, मकई, जावल और कपास जैसा सुफैद सोना है उगाती इस सरजमीन पर होती है अरब खानदानों की भी चहल पहल जिनका ठिकाना है यहां शेख जैद बिन सुल्टान का बनवाया अबुदभी महल रहीम यारखान इंटरनेशनल एरपोर्ट से जहाज भरते हैं दुनिया भर के लिए उड़ान यहां का रेलवे स्टेशन देता है मुसाफिरों को मन्जिलों की अमार यहां इल्म से मुनवर हैं सभी राहें क्योंकि यहां हैं तामीर मिल्लत हाई स्कूल एग्रिकल्चर ट्रेनिंग इंस्टिट्यूट और ख्वाजा फरीद यूनिवर्स्टी जैसी दसगा हैं खिद्मते खल्क में भी यह शहर है काबले दाद अल्खिद्मत मेडिकल कमप्लेक्स रहीम यारखान हस्पताल और शेख जैद हस्पताल में दी जा रही हैं दिन रात मरीजों को हर तरह की दिबी खिद्मात खेलों के दिवाने यहां के सादिक कलब और अबासिया स्पोर्ट्स कमप्लेक्स में हैं आते क्योंके यहीं तो खेलों के मेले हैं लगाए जाते बच्चों और बड़ों की दिल्चस्पी का हर सैरो सफर है यहां रहीम यारखान वाइड लाइफ पार्क के नाम से जंगली हयात का घर है यहां जहां की फिजा में गूंचती है हर सू रब ताला की तारीफ वो है यहां एक सूफी बज़र्ग और शायर खाजा गुलाम वरीत की कयामगा जाचना शरीफ मार्फत इलाही की यहां च्छाई है हर सू गहरी बहार क्यूंके यहां मोहे मुबारिक में है एक और वली हमीदु दीन हाकिम का मजार